आज मैं बनाना लीफ में फ़िश बनाऊँगी तो इसके लिए ले ली हूँ मैं ये बनाना लीफ और एक मसाला रेडी कर लेना है। इसमें मैं ली हूँ दो चम्मच खसखस, दो चम्मच सरसों और लहसुन और मिर्च। इसको मैं पेस्ट बना ली हूँ अच्छे से और फ़िश को हल्दी और नमक लगा के फ्राई कर ली थी। अब बनाना लीफ को थोड़ा सा इस तरीके से सेक लेना है गैस में ताकि ये सॉफ्ट हो और अच्छे से फोल्ड हो जाए, फटे ना। इस तरीके से करने से अच्छे से फोल्ड हो जाता है। अब मैं ये मसाला ले ली हूँ, अब इसमें डाल दूँगी नमक, हल्दी और थोड़ा सरसों का तेल डालूँगी। अब इसको मिक्स कर लूँगी। अब फ़िश को इसमें अच्छे तरीके से कोट कर लेना है। अब मैं ले ली हूँ बनाना लीफ और कोट किया हुआ फ़िश को इसमें डालूँगी और थोड़ा मसाला डालूँगी। ये हरी मिर्च डाल दूँगी, इससे इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। अब इसको अच्छे से फोल्ड कर लेना है। देखिए इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे और एक धागे से इसको अच्छे से बांध देना ताकि ये खुले ना। तो देखिए ये पैक हो चुका है। इस तरीके से मैं चार बना ली हूँ। अब मैं एक स्टीमर ले लूँगी। मैं इसको अच्छे से स्टीम में पहले से रख दी थी तो गर्म हो चुका है ये। अब इसमें मैं सारे फ़िश को डाल दूँगी और इसको अब 10 से 15 मिनट के लिए इसमें पका लूँगी। फ्लेम को मीडियम रखना है। देखिए तो ये ऑलमोस्ट हो ही गया है। तो ये हो चुका है। मैं 10 से 15 मिनट के बाद इसको ओपन कर रही हूँ। फ्लेम को अब मैं ऑफ़ कर दूँगी। ये हो चुका है। तो ये रेडी है। तो मैं इसको खोल के दिखाती हूँ, देखिए। ये बहुत ही टेस्टी लगता है। एक बार ज़रूर आप लोग ट्राई करके देखिएगा, कमेंट कीजिएगा कैसा बना। इसको गरम गरम राइस के साथ खाइएगा, बहुत ही मज़ा आता है। तो देखिए।